Hello everyone, welcome back. मैं मधु और आज का टॉपिक है a defence of poetry by Percy Bysshe Shelley. Video start करते हैं। शैली, इनका बर्थ हुआ था 4 अगस्त 1792 को यूके में। इनकी डेथ हुई थी 8 जुलाई 1822 को इटली में। ये मेजर इंग्लिश रोमांटिक पोएट्स में एक थे। A defence of poetry ये लिखा गया था 1821 में और पहली बार पब्लिश हुआ था 1840 में, शैली की डेथ के बाद। शैली को ये वर्क लिखने की ज़रूरत क्यों पड़ी? शैली के ही एक फ्रेंड ने, थॉमस लव पीकॉक ने एक वर्क लिखा था, four ages of poetry. Thomas Love Peacock ये इंग्लिश नॉवेलिस्ट, पोएट थे और ऑफिशियल थे ईस्ट इंडिया कंपनी के। इन्होंने एक बुक लिखी थी, the four ages of poetry. ये एस्से था जिसमें इन्होंने अटैक किया था रोमांटिक पोएट्स पे। इसमें इन्होंने पोएट्री की फोर एजेस बताई थी, आयरन एज, गोल्ड, सिल्वर और ब्रास। और जो करंट एज उस टाइम चल रही थी उसको उन्होंने, लव पीकॉक ने ब्रास एज बताया था और पोएट्री को अननेसेसरी वर्क बताया। पीकॉक लिखते हैं वो जो टाइम चल रहा था उस टाइम में साइंस और इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा था, तो लोग जो इंटेलेक्चुअल लोग थे वो literature छोड़ के उनको साइंस पे ध्यान देना चाहिए था। लव पीकॉक ने ये भी लिखा है पोएट्स के बारे में, a semi barbarian in a civilised community. Barbarian किसे कहते हैं? जंगली को। सिविलाइज्ड मतलब सिविलाइज्ड लोगों के बीच में पोएट्स को उन्होंने बारबेरियन बताया। इसी के रिप्लाई में शैले ने adefenceofpoetry लिखा था। शैले ने इसमें मेनली बताया है, डिफरेंस बताया है रीजन और इमेजिनेशन में। ये दोनों ही मेंटल स्टेट है जो कि ह्यूमन बीइंग में होती है। रीजन के बारे में शैले लिखते हैं, mind contemplating the relations born by one thought to another however produced. और इमेजिनेशन के बारे में लिखते हैं, mind acting upon those thoughts produced by the reason so as to colour them with its own light and composing from them as from elements other thoughts. एक थॉट से दूसरे थॉट के बीच में रिलेशन क्या है, उससे रीज़न क्या होंगे, मतलब जो टेक्निकल चीज़ है वो रीज़न में आती है। इमेजिनेशन में जो वही रीज़न के जो थॉट्स होते हैं उनमें कलर होता है, उनकी खुद की लाइट होती है। हम अपनी इमेजिनेशन में तो कुछ भी सोच सकते हैं ना, वो चीज़ है। रीज़न में ये होता है कि जो चीज़ हमारे सामने है, मतलब जो चीज़ से हम रीज़न कर सकते हैं, हम उन्हीं के बारे में सोच सकते हैं। इमेजिनेशन में तो जो चीज़ प्रेजेंट नहीं होती है, जो दूर भी है, जो नहीं भी प्रेजेंट है, तो भी हम वो चीज़ इमेजिन कर सकते हैं, उसके लिए हमें रीज़न नहीं चाहिए होता है। शैले ने इमेजिनेशन को सुपीरियर बताया है रीज़न से। ये भी बताया है रीज़न इंस्ट्रूमेंट है इमेजिनेशन का, जैसे बॉडी आत्मा का, शैडो सब्सटेंस का। Reason is to the imagination as the instrument to the agent, as the body to the spirit, as the shadow to the substance. Shelley ने पोएटिक फैकल्टी को टू फोल्डेड बताया है। वो बोल लिखते हैं, creates new materials of knowledge and power and pleasure, and it engenders in the mind a desire to reproduce and arrange. इससे न्यू मटेरियल्स बनते हैं नॉलेज के, पावर के और प्लेजर के, पोएटिक फैकल्टी से, और माइंड में डिज़ायर पैदा करता है रिप्रोड्यूस और अरेंज करने की। These materials according to a certain rhythm and order which might be called the beautiful and the good. एक सर्टेन रिदम और ऑर्डर में अरेंज करे कि जैसे कि वो जो चीज़ बने वो अच्छी भी हो और सुंदर भी हो। इन्होंने ये सब जो चीज़ें बताई हैं वो पोएटिक फैकल्टी के बारे में बताई हैं कि उसके दो दोहरे इफेक्ट होते हैं। नॉलेज पावर मिलती है, उससे डिज़ायर हमारी अंदर आती है कि हम लोग कुछ अच्छा और ब्यूटीफुल बना सकें, क्योंकि इमेजिनेशन मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है माइंड का। शैले लिखते हैं पोइट्री जो प्रोडक्ट है वो अंदर से आता है। शैली पोएट्स के बारे में बोलते हैं, पोइट्री के बारे में बोलते हैं। शैली लिखते हैं कि जो पोइट्री है वो एक्सप्रेशन ऑफ द इमेजिनेशन है, ऑफ द पोएट की, पोएट की एक्सप्रेशन ऑफ द इमेजिनेशन है। पोएट्स को शैले लेजिस्लेटर्स और प्रॉफिट्स की उपाधि भी देते हैं। लैंग्वेज, कलर, फॉर्म, रिलीजियस और सिविल हैबिट्स, ये सब इंस्ट्रूमेंट्स हैं और मटेरियल है पोएट्री के। पोएट्री के बारे में शैली ये भी लिखते हैं, record of the best and happiest moments of the happiest and best minds. Poetry है वो रिकॉर्ड है बेस्ट और हैप्पीएस्ट मोमेंट का, बेस्ट और हैप्पीएस्ट माइंड के। और ये भी लिखते हैं all high poetry is infinite, कोई अंत नहीं है हाई पोएट्री का, वो अनंत है, इन्फिनिट है। शैले ये भी लिखते हैं कि पोएट्स ने वर्ल्ड को सिविलाइज किया है, लोगों को सिविलाइज किया है। इसमें पोएट्री लिखने के कोई रूल्स नहीं बताए हैं। adefenceofpoetry में इसमें कोई लिखने के रूल नहीं बताए कि पोएट्री को कैसे लिखा जाए। पोएट्री की वैल्यू पे फोकस किया गया है। अकॉर्डिंग टू शैले, जो पोएट का रोल है इस मॉडर्न वर्ल्ड में बहुत क्रूशियल है। पोएट की समय ज़रूरत सबसे ज़्यादा है। इंडस्ट्रियलाइजेशन, मॉडर्न वर्ल्ड, ये ह्यूमन रेस को करप्ट कर रहे हैं, कल्चर्स को करप्ट कर रहे हैं। सिर्फ पोएट्स ही उन्हें बचा सकते हैं। शैले लिखते हैं कि जो पोएट्री है वो ह्यूमंस को प्लेजर देता है, पर ये जो प्लेजर है वो एनिमल प्लेजर नहीं होता, उससे ये डिफरेंट होता है, ये हायर होता है और मोर नोबल होता है। ये प्लेजर रिजल्ट है पोएट की एबिलिटी का, जिससे पोएट अपने रीडर को पार्टिसिपेट कर सकता है रीडिंग के टाइम पे, जो एक्सपीरियंस करवा सकता है, मतलब वो जो पोइट्री पढ़े रीडर तो उसको वो एक्सपीरियंस हो उस टाइम पे, मतलब वो उसको फील कर सके। शैले के अकॉर्डिंग पोइट्री सिर्फ आर्ट का फॉर्म नहीं है बल्कि विज़न का फॉर्म है। वो विज़न जिसमें परफेक्ट फॉर्म ऑफ थिंग्स है, मतलब जो चीज़ें हैं वो परफेक्ट फॉर्म में हैं। शैले पोइट्री को ऐसे भी देखते हैं, ये ऐसा एक्सप्रेशन है जो ह्यूमन बीइंग के एवोल्यूशन में हेल्प करता है और जो जंगली पने से एक तरीके से बाहर निकालता है ह्यूमंस को पोइट्री। ओके, तो adefenceofpoetry पे एक ब्रीफ वीडियो बनाया है मैंने, जैसा भी लगा कमेंट करके बताओ, अच्छा लगा तो like करो। Thanks for watching, see you next time, bye bye.